आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, Doubtnut में आपका स्वागत है। हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है xy plus yz बराबर में जीरो द्वारा निरूपित बिंदुपथ है। और इसके लिए देखो हमें विकल्प भी दे रखे हैं। पहला विकल्प जिसमें हमें बोला है लंब रेखाओं का एक युग्म, दूसरा विकल्प बी इसमें हमें बोला है समांतर रेखाओं का एक युग्म, तीसरा विकल्प सी इसमें हमें बोला है समांतर समतलों का एक युग्म, और चौथा विकल्प डी इसमें हमें बोला है लंब समतलों का एक युग्म। तो देखो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, देखो समतल का जो समीकरण होता है ना कार्तीय रूप में, उसको पहले लिख देते हैं A X plus B Y plus C Z बराबर में डी, जहाँ पे ए बी सी जो है इसके जो भी अपने पास समतल आएगा ना उसके लंब जो अभिलंब आएगा उसके दिक् अनुपात होंगे। इस तरह से मैं व्यक्त कर देता हूँ। जैसे मैंने पास मान लिया ये समतल का समीकरण है, अब इस समतल पे मान लिया ये कोई अभिलंब आ गया, इस अभिलंब के दिक् अनुपात जो है ना इसकी दिशा में कोई दिशा सदिश जो है उसके इस तरह से मैं व्यक्त कर देता हूँ A I K plus B J K plus C K K, इस तरह से ये अपने पास जो है अभिलंब सदिश आ गया। ठीक है, इसी तरह हम लोग जो है बाकी इसको हल करेंगे। तो सबसे पहले तो हमको ये चेक करना पड़ेगा कि इससे रेखाएं बन रही है या फिर जो है समतल बन रहे हैं। तो इसको सरल करते हैं, X Y plus Y Z बराबर में जीरो, इस तरीके से। अब देखो वाई दोनों में उभयनिष्ठ आ जाएगा तो अंदर क्या बच जाएगा, एक्स प्लस जेड बराबर में जीरो। दोनों को अलग अलग जीरो के बराबर करेंगे तो पहला तो अपने पास आ जाएगा y बराबर जीरो और दूसरा अपने पास आ जाएगा x प्लस जेड बराबर में जीरो। अब देखो जो रेखा आती है ना सदिश रूप में, जो कार्तीय तल रूप में रेखा का समीकरण इस तरीके से होता है, x माइनस एक्स वन बटा ए बराबर में y माइनस वाई वन बटा बी बराबर में z माइनस जेड वन बटा सी। तो देखो ये रेखा के रूप में नहीं दिख रहा आपको कहीं पे भी, इसमें हमको ये नहीं पता चल रहा। देखो X one Y one Z one ये निरूपित करते हैं कि उस रेखा पर ये बिंदु जो है स्थित है और ए बी सी उस रेखा की दिशा में दिक् अनुपातों को ये व्यक्त करते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे किसी भी तरीके से ये रेखा को व्यक्त नहीं कर रहा है। इसको आगे मैं लिखना चाहूँ तो इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ इस समतल को कि एक जीरो गुणा में, या फिर इस तरह से मैं व्यक्त कर दूं, जीरो गुणा में एक्स प्लस एक गुणा में y प्लस जीरो गुणा में z बराबर में जीरो। ठीक है, तो ये जो समतल का समीकरण आ गया, मतलब इसके अभिलंब के दिक् अनुपात आ गए अपने पास जीरो, एक और y, मतलब इसका अभिलंब जो है y दिशा में जा रहा है, तो जो समतल है ना वो एक्स जेड तल में आ जाएगा, मतलब जो एक्स जेड तल है ना उसका समीकरण आ गया y बराबर जीरो। ठीक है, किसका समीकरण है ये, एक्स जेड तल, एक्स जेड तल का समीकरण है। ठीक है, उसके बाद x प्लस जेड इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं एक गुणा में x प्लस जीरो गुणा में y प्लस एक गुणा में z बराबर में जीरो। अब देखो इस तरीके से हम लोग लिख दिया इसको, मतलब इसका जो अभिलंब आएगा ना उसका देखो जो भी अभिलंब आएगा ना उसके दिक अनुपात अपने पास क्या आ रहे हैं, एक जीरो एक, मतलब वाई दिशा में इसका कोई भी जो है जीरो भाग जा रहा है अभिलंब का, जो भी भाग जाएगा ना वो एक्स और जेड दिशा में ही जाने वाला है, ठीक है। और इसका जो है वाई दिशा में अपने पास अभिलंब जा रहा था, मतलब मैं कह सकता हूं कि ये जो समतल है ना वो अपने पास एक्स जेड तल में नहीं रहेगा, ठीक है। ये अपने पास समतल इसका अभिलंब एक्स जेड तल में रहेगा, लेकिन ये समतल एक्स जेड तल में नहीं रहेगा, ये अपने पास जो है वाई की दिशा में जाएगा, या तो एक्स वाई तल में चला जाएगा या फिर एक्स वाई जेड तल में चला जाएगा, ठीक है। लेकिन ये कभी भी जो है एक्स जेड तल में नहीं जाएगा। यहाँ पे आप फिर से समझ लो, आपको तल समझ में नहीं आ रहा है तो आप अभिलंब का ध्यान रखो, तल के बिल्कुल लंबवत रहता है अभिलंब। तो ये जो अपने पास तल आया ना, इसका अभिलंब अपने पास एक्स जेड सॉरी इसका जो अभिलंब है वो वाई दिशा में जा रहा है, और उसका मैंने बता भी दिया क्योंकि इसके अभिलंब के दिक अनुपात अपने पास जीरो एक जीरो आ रहे हैं, ठीक है। तो अभिलंब अपने पास जो है वाई दिशा में जा रहा है, और वाई दिशा में अगर अभिलंब चला गया तो जो तल रहेगा वो एक्स जेड दिशा में रहेगा, ठीक है। तो इसको व्यक्त कर दिया मैंने एक्स जेड तल। इसी तरह ये जो सब, ये जो समीकरण है तल का, उसका अभिलंब जो है, देखो वाई दिशा में कुछ नहीं जा रहा है, मतलब वाई दिशा में अपने पास तल होने वाला है, तो वाई के साथ चाहे एक्स भी आ सकता है चाहे वाई के साथ जेड भी आ सकता है, लेकिन कभी जो है कभी भी, भी ये एक्स जेड तल में नहीं हो सकता ये वाला तल, ठीक है। तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि देखो एक्स वाई जेड तीनों आपस में लंबवत होते हैं, ठीक है। और अगर ये एक्स जेड तल में हो गया और ये एक्स जेड तल में नहीं है, एक्स वाई या फिर वाई जेड में है, तो ये दोनों तल आपस में लंबवत हो गए। मतलब मैं कह सकता हूं कि वाई तल वाई बराबर जीरो तल का जो समीकरण है और एक्स, एक्स प्लस जेड बराबर जीरो तल का जो समीकरण है, दोनों ही समीकरण एक दूसरे के लंबवत तल को व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब विकल्पों में देख लेते हैं कि लंब रेखाओं, यहाँ पे रेखाओं तो हटा देते हैं, तलों में चलते हैं। यहाँ पे लंब समतलों का एक युग्म, तो जो डी विकल्प है ना, इसमें हमें बोला है कि लंब समतलों का एक युग्म, और यहाँ पे देखो आ, समीकरण दे रखे हैं y बराबर जीरो और x प्लस जेड बराबर जीरो, ये दोनों जो है अपने पास दो लंबवत तलों को व्यक्त करते हैं, ठीक है। यही अपना उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।